तो आज मैं आपको corn masala बनाने की बिल्कुल अलग रेसिपी बताऊंगा और इसका जो टेस्ट है ना, होटल और रेस्टोरेंट में जो corn masala बनाता है वैसा ही आएगा। बहुत ही आसान तरीका आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। आपने बस वीडियो को पूरा देखना है, बिना स्किप किए देखना है। अगर आप भी ऐसा टेस्टी corn masala बनाना सीखना चाहते हैं तो चलिए फ्रेंड्स जल्दी से रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम corn masala बनाने के लिए ग्रेवी तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है और उसके अंदर दो बड़े चम्मच ऑयल ऐड कर दिए हैं। ऑयल आपने इतना डालना है कि आपका जो तड़का है ना वो आसानी से पक जाए। ऑयल जैसे थोड़ा हीट हो जाए तो आपने इसके अंदर साबुत जीरा डालना है। आधा छोटा चम्मच यहाँ पे मैंने साबुत जीरा डाला है। जीरे को आराम से तिड़कने दीजिएगा, तब इसका फ्लेवर एक्टिवेट होता है। और एक बार जीरा जलना नहीं चाहिए, अगर जीरा जल जाए ना तो खाने में कड़वा टेस्ट आ जाता है। फिर लहसुन डालेंगे तो एक छोटा चम्मच यहाँ पे मैंने बारीक कटा हुआ लहसुन डाला है। स्पाइसी कोई भी डिश बनाते हैं उसमें बारीक कटे लहसुन का यूज़ कर सकते हैं। लहसुन को आपने मीडियम फ्लेम में थोड़ी देर पका लेना है, ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। फिर प्याज ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा प्याज लिया था, बड़े साइज का प्याज, उसको बारीक चॉप करके डाला है। देखिए लहसुन को यहाँ पे मैंने ज़्यादा गोल्डन ब्राउन तो नहीं किया क्योंकि प्याज के साथ लहसुन पकता रहता है लास्ट तक। अगर ज़्यादा गोल्डन ब्राउन कर देंगे तो लहसुन जल जाता है। तो अब गैस की फ्लेम हाई करेंगे, प्याज को आपने अच्छे से पका लेना है। जैसे प्याज का जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए तो इसके बाद आपने इसके अंदर बारीक कटी हरी मिर्ची डालनी है। तो एक छोटा चम्मच भर के देखिए मैंने यहाँ पे बारीक कटी हरी मिर्ची डाली है। मिर्ची का यूज़ आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो प्याज को आपने तब तक पकाना है जब तक प्याज का जो कलर है गोल्डन ब्राउन होना शुरू न हो जाए। देखिए आप देख सकते हैं प्याज का जो कलर है यहाँ पे गोल्डन ब्राउन होना शुरू हो चुका है। तो इसके बाद आपने यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना है और अदरक लहसुन के पेस्ट को भी आपने प्याज के साथ अच्छे से पका लेना है। गैस की फ्लेम आपने यहाँ पे मीडियम रखनी है ताकि अदरक लहसुन का पेस्ट और प्याज जले ना। देखिए पेस्ट भी पक चुका है। फिर मसाले ऐड करेंगे। आधा छोटा चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे और एक छोटा चम्मच इसमें Degi Mirch powder डालेंगे। Degi Mirch powder से कलर भी अच्छा आता है और खाने को स्पाइसी भी कर देता है। लो फ्लेम में आपने हल्दी पाउडर और Degi Mirch powder को पका लेना है। इसके बाद आपने साथ साथ में टमाटर ऐड कर देने हैं। तो यहाँ पे मैंने तीन टमाटर डाले हैं। तीन टमाटर एकदम फाइन चॉप करके मीडियम साइज़ के टमाटर थे। और साथ में टमाटरों के साथ ही नमक डाल देंगे एक छोटा चम्मच, ताकि टमाटर जो है वो जल्दी पक जाएं और जल्दी गल जाएं। अब टमाटरों को तड़के के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद अपने टमाटरों को ऊपर से कवर कर देना है और मीडियम फ्लेम में पाँच से सात मिनट तक इनको पकने देना है। आराम से पकने दीजिए, तब तक और तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने देखिए काजू टुकड़ा लिया है और साथ में यहाँ पे मगज ली है, मेलन सीड। काजू और मगज को मैंने यहाँ पे गर्म पानी में भिगो के रख दिया था आधा घंटा पहले ताकि सॉफ्ट हो जाए। इसके बाद आपने इनका जो पानी है उसको फेंक देना है और इनको बॉयल करना है। तो गैस की फ्लेम आपने मीडियम कर देनी है और मीडियम फ्लेम में इनको 10 मिनट तक बॉयल करना है। बॉयल करने से सॉफ्ट हो जाएंगे और उनका जो पेस्ट है ना एकदम फाइन बनेगा। जब तक ये पक रहे हैं तब तक हम अपना मसाला चेक कर लेते हैं। यहाँ पे पाँच मिनट हो चुके हैं टमाटर और प्याज को पकते हुए और ये देखिए आप देख सकते हैं टमाटर जो वो यहाँ पे अच्छे से गल चुके हैं। तो टमाटर जो वो अच्छे से गल तो चुके हैं बट इनके अंदर जो खट्टा टेस्ट है ना वो खत्म नहीं हुआ है। उसको खत्म करने के लिए इनको फिर से आपने दो से तीन मिनट तक पकने देना है और गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है। यहाँ पे ऊपर से फिर से कवर कर दीजिए और ये देखिए 10 मिनट हो चुके हैं हमें काजू मगज को बॉईल करते हुए और अच्छे से फूल चुके हैं, सॉफ्ट भी हो चुके हैं। तो इसके बाद गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इनको ठंडा होने देंगे। और ये देखिए काजू के साथ ना कुछ छिलके रह जाते हैं चिपके हुए काजू के, जो टुकड़ा काजू होता है। और कुछ व्यूअर्स कमेंट कर देते हैं कि यार ये तो कीड़े हैं, कीड़े नहीं है, छिलके होते हैं काजू के। तो इस तरह से आप इंस्टेंट वाइट ग्रेवी तैयार कर सकते हैं। और ये देखिए टोटल आठ मिनट हो चुके हैं टमाटरों को पकते हुए। पाँच मिनट पहले पकाया था, तीन मिनट बाद में पकाया है। और टमाटरों का जो मॉइस्चर है ना वो ख़त्म हो चुका है। तो टमाटरों का जब मॉइस्चर ख़त्म हो जाता है तो समझ लीजिए आपके जो टमाटर है ना वो अच्छे से पक चुके हैं। फिर हम इसमें एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और आधा छोटा चम्मच इसमें जीरा पाउडर डालेंगे, कच्चा जीरा पाउडर का यूज़ किया है। थोड़ी सी इसके अंदर रोस्ट की कसूरी मेथी डाल दी है मैंने। ड्राई जो हम मसालेदार सब्जियां बनाते हैं उसमें कसूरी मेथी का यूज़ आप पहले कर सकते हैं और दाल वगैरह बनाते हैं उसमें कसूरी मेथी लास्ट में डालनी होती है। तो देखिए मसालों को भी मैंने ऑनियन टमाटो मसाला के साथ अच्छे से पका लिया है। इसके बाद हम इसमें देखिए काजू का पेस्ट ऐड करेंगे। जो काजू मगज हमने बॉयल किए थे उसका फाइन पेस्ट बना लिया देखिए। और ग्राइंडर जार में थोड़ा सा पेस्ट चिपका रह जाए तो आपने उसमें थोड़ा सा पानी डाल के वो भी डाल देना है मसाले में ही। और काजू मगज के पेस्ट को भी आपने ऑनियन टमाटो मसाला के साथ अच्छे से पका लेना है। और एक बात, काजू और मगज जो है वो दोनों का यूज़ करना ज़रूरी नहीं है। अगर आपके पास काजू है तो काजू का यूज़ भी कर सकते हैं, मेलन सीड है तो मेलन सीड का यूज़ कर सकते हैं ग्रेवी को रिच बनाने के लिए। तो देखिए अच्छे से मैंने काजू मगज को ऑनियन टमाटो मसाला के साथ मिक्स कर लिया। इसका कवर कर देंगे और तीन से चार मिनट तक लो फ्लेम में पकने देंगे ताकि काजू मगज अच्छे से मसाले के साथ पक जाएँ। तो ये देखिए आप देख सकते हैं मसाला जो है अच्छे से पक चुका है, ऑयल नहीं छोड़ेगा क्योंकि काजू और मगज जो होते हैं ना वो ऑयल को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। और एक बात बीच बीच में पलटा चलाते रहेगा, नहीं तो काजू और मगज जो है ना पैन के नीचे बड़ी जल्दी चिपकते हैं। फिर हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो पानी आपने थोड़ा ही डालना है क्योंकि हम यहाँ पे ड्राई सब्जी बना रहे हैं, ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करना है। और पानी डालने के बाद आपने एक बॉयल आने का वेट करना है। तो ये देखिए इतना थिक आपका मसाला तैयार होना चाहिए, ऐसी ग्रेवी बननी चाहिए आपकी। इसके बाद गैस की फ्लेम बंद कर देंगे ताकि जो ग्रेवी है ना और ज़्यादा थिक ना हो जाए। यहाँ पे मैंने देखिए पैन लिया है और उसमें एक छोटा चम्मच आपने ऑयल डालना है। ऑयल डालने के साथ में आपने इसमें थोड़ा सा बटर डालना है। तो देखिए दो छोटे क्यूब्स मैंने यहाँ पे बटर के ऐड किए हैं। बटर को थोड़ा मेल्ट होने देते हैं। और यहाँ पे मैंने देखिए 200 ग्राम American Frozen Corn लिए हैं। कॉर्न को मैंने अच्छे से धो लिया है, बॉयल नहीं करना है इनको। इनको हम बटर के साथ सौते करेंगे। साथ में थोड़ा सा नमक डाल देना है, बिल्कुल थोड़ा सा नमक डालेंगे। और गैस की फ्लेम आपने हाई करनी है और हाई फ्लेम आपने कॉर्न को तब तक सौते करना है जब तक अच्छे से फूल ना जाए और कंटिन्यू पलटा चलाते रहना है। अब हमें बोलते हैं आप खाने में स्मोकी फ्लेवर कैसे लाते हैं, ये देखिए हम कैसे इनमें स्मोकी फ्लेवर लाते हैं। जो हाई गैस की फ्लेम ना पैन के अंदर आती है और सब्जी को देखिए ऐसे टच करती है, उससे सब्जी के अंदर एक स्मोकी फ्लेवर आता है। तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, डेढ़ से दो मिनट में आपके जो कॉर्न है ना वो अच्छे से पक जाएंगे यहाँ पे। तो ये देखिए आप देख सकते हैं कॉर्न जो वो अच्छे से फूल चुके हैं। तो इस तरह से आपने कॉर्न को बटर के साथ सौते करना है और उसके बाद गर्मा गर्मी आपने इनको ग्रेवी के बीच में डाल देना है देखिए। और गैस की फ्लेम आपने चालू करनी है और ग्रेवी के साथ कॉर्न को आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब कॉर्न को आपको ना ग्रेवी के साथ थोड़ी देर पकाना पड़ेगा ताकि ग्रेवी का जो टेस्ट है ना वो कॉर्न के अंदर तक आ जाए। तो अभी हम इसमें थोड़े से मसाले और ऐड करेंगे, Garam masala पाउडर डालेंगे अच्छा फ्लेवर लाने के लिए ग्रेवी के अंदर।
और साथ में इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। अगर आप बटर डालना चाहें तो थोड़ा सा इसमें बटर भी डाल सकते हैं। वैसे बटर डालने की ज़रूरत है नहीं क्योंकि हमने कॉर्न को बटर के साथ टॉस किया था। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लास्ट में होटल और रेस्टोरेंट वाला टेस्ट लाने के लिए इसके अंदर क्रीम ऐड करेंगे। तो एक छोटा चम्मच मैंने इसमें क्रीम ऐड किया है। ज़्यादा क्रीम डालने की भी ज़रूरत है नहीं क्योंकि हमने इसमें काजू और मगज डाले हैं, तो जो ग्रेवी में खट्टा टेस्ट होता है ना वो काजू और मगज ही ख़त्म कर देते हैं। क्रीम को अच्छे से मिक्स कर लिया। अब बोलते हैं ना कि ग्रेवी के ऊपर रोगन नहीं आया। दो मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम में आप छोड़ दीजिए कवर करके। और ये देखिए दो मिनट के बाद जो ग्रेवी है ना वो अपने आप ही ऑयल छोड़ देती है, क्योंकि क्रीम को आप थोड़ा सा पकाते हैं ना तो ग्रेवी के अंदर जितना भी ऑयल होता है वो ग्रेवी के ऊपर आ जाता है। तो इस तरह से आप ये corn masala बना के तैयार कर सकते हैं। आप इसकी गार्निशिंग किस चीज़ से करनी है, आप इसकी जो गार्निशिंग है वो कर सकते हैं ग्रेटर पनीर के साथ और साथ में बारीक कटा हुआ हरा धनिया के साथ। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। Okay friends, thank you.